नमाज में पापड़ खा रही बेटी मेरी, नमाज में माशाल्लाह नमाज भी पढ़ रही। हमारे लड़की की जरूरत तो लड़का पटक के मारा था। क्या कर रही हो? खिला दो, नाम नाम दे रही हूँ उसको। Hey guys, welcome back to my new vlog. कैसे आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और खुश होंगे। तो गाइस आज मैं आप सभी से पूछना चाहती हूँ कि आप सभी का रमज़ान कैसे बीत रहा है, अच्छे से बीत रहा है कि नहीं अच्छे से बीत रहा है? तो आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि सबका रमज़ान कैसे बीत रहा है और आप सभी रोज़े रख रहे हैं कि नहीं रख रहे हैं। तो गाइज़ अभी सुबह का टाइम है और मैं अभी नमाज़ भी अदा कर ली हूँ, सहरी भी हो गया है। तो अभी चलते हैं, थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं, फिर मिलते हैं सुबह अपने टाइम पे। तो गाइज़ अभी सुबह हो चुके हैं और मैं सो के उठ चुकी हूँ। और आज का मौसम मैं आप लोग को दिखा दूँ कि मौसम का कोई ठिकाना नहीं है, कब बदल जाता है। कल का मौसम तो आप लोग देखें कितनी बदली थी और कितना ठंडा मौसम हो गया था, और आज धूप हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। और अभी मैं थोड़ा सा बाहर निकली, इस वजह से लोग बीमार भी बहुत ज़्यादा पड़ रहे हैं, क्योंकि कभी धूप, कभी बदली, कभी ठंडा, कभी गर्म, ऐसे होता है। तो ऐसे जब भी मौसम होता है तो बच्चे सबसे पहले बीमार पड़ते हैं, बड़ों के सेहत पे भी बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। और आज मेरी खुद की भी तबीयत ठीक नहीं लग रही है, तो मुझे भी थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, बदन में बहुत दर्द, बुखार। तो आज मैं भी दवा लेने जाऊंगी। और ऐज़ल अभी आई है, उसके पापा आए हैं अभी, तो वो बाहर आई है, डॉगी को रोटी दे रही है मेरी बेबी। ऐज़ल क्या कर रही हो, क्या कर रही हो? खिला दो, नाम नाम दे रही हूँ उसको, दे दो नम नम दे दो उसको, जाओ डॉगी को नम नम दे दो, दे दो दे दो दे दो दे दो। तो ऐज़ल अभी अपने डॉगी को रोटी दे रही है, कह रही है कि नम नम दे रहे हैं। तो अभी गाइस अभी सो के उठे हैं और मैं नमाज़ पढ़ के सो गई थी, इबादत नहीं की थी। जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि मैं नमाज़ पढ़ के सो जाती हूँ और भोर में इबादत नहीं कर पाती हूँ, मुझे नींद बहुत तेज़ लगती है। तो अभी चलते हैं, इबादत कर लेते हैं थोड़ा सा, और फिर उसके बाद आप लोगों से दोपहर में मिलते हैं। तो अभी के लिए बाय बाय। कहाँ जा रही बेटा? पापा गए, चले गए पापा। आओ इधर मत जाओ, उधर रोड पे मत जाना, पापा गए बेटा, आओ मेरे पास आओ, पापा आएंगे शाम को आएंगे, इधर आओ, चलो चलो। ऐज़ल के पापा चले गए हैं और ये चिल्लाते हुए नीचे उतरी है और जाने लगी उधर रोड की तरफ अपने पापा को ढूंढने। तो चलो बेटा, पापा शाम को आएंगे। तो गाइस अभी दोपहर के 1 बज चुके हैं और मैं वज़ू कर चुकी हूँ। अभी राइट 1 हो रहे हैं और अजान भी हो गया होगा। मस्जिद हम लोग के यहाँ से बहुत दूर है, इस वजह से अंदाज़ा से मैं कह रही हूँ कि अजान हो गया होगा। तो चलते हैं, नमाज़ पढ़ लेते हैं, थोड़ा सा तिलावत कर लेते हैं और आप लोगों से मिलते हैं अपनी उसी टाइम पे, इफ्तार के टाइम, I mean इफ्तार बनाने के टाइम। तो चलिए चलते हैं नीचे, क्योंकि अभी मैं छत पे आई थी।
अभी शाम के 4 बज चुके हैं और इफ्तार बन रहा है, खाना भी बन रहा है साथ में। तो चल के देखते हैं अंदर कि आज खाना में कौन सा डिश बन रहा है और इफ्तार में कौन सा बन रहा है। हर रोज़ कुछ न कुछ नया तो बनता ही है। तो चलिए चल के देखते हैं कि आज खाने में क्या बन रहा है और इफ्तारी में क्या क्या बन रहा है। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो डेली बनती है और कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हर रोज़ बदलती रहती है। तो चलिए चल के देखते हैं। अभी थोड़ा सा मैं बाहर आई थी Aizal को भी लेके, तो Aizal अपने मुर्गे को आटा देने आई थी। आटा दे दो बेटा, उसको आटा दे दो, और लेके भाग रही है, देगी भी नहीं लग रहा है। चलो अंदर चलो। हमारे लड़की गिर तो लड़का पटक के मारा था। ये ब्रेड बहुत मोटा वाला आ गया था गलती से ब्रेड पकौड़े के लिए, तो इसमें थोड़ा सा दिमाग लगा के मैंने सोचा कि इसको बीच से कट करके दो कर दें, क्योंकि ये अगर डबल होगा फिर इसमें आलू भी लगेगा तो इतना मोटा हो जाएगा, तो फिर बेसन लगेगा तो कितना मोटा हो जाएगा। तो इसको बीच से ऐसे कट करके बीच में हम लोग आलू डाल देंगे, आलू का मसाला। पकौड़ा बनाने के लिए ब्रेड कट कर लिया मैंने, और उसके बाद ये प्याज, मिर्चा, लहसुन और अदरक सब कट करके रखा हुआ है। तो तेल गरम हो गया है, तो सबसे पहले मैं इसको इसमें डाल दूंगी, इसको लाल कर लेंगे। पहले प्याज, मिर्चा और इसको लहसुन अदरक को लाल करने के बाद, ये अभी अच्छे से लाल नहीं हुआ है, इसको थोड़ा सा और लाल कर लेंगे। इधर मछली का सालन तो अभी लाल हो चुका है, थोड़ा बहुत और बाकी है। तो अभी ज़्यादा लाल होने से पहले इसमें हम लोग हल्दी, थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे इसमें। उसके बाद ये थोड़ा सा हरा मिर्च थोड़ा कम था क्योंकि इसमें थोड़ा सा हम लोग लाल मिर्च पाउडर भी डालते हैं टेस्ट के लिए। लाल मिर्च पाउडर ना डालने पर टेस्ट उसका उतना अच्छा नहीं लगता है। और टेस्ट के लिए ये थोड़ा सा एवरेस्ट मसाला भी और थोड़ा सा चाट मसाला। थोड़ा देर भून के उसके बाद हम लोग इसमें ये आलू जो मैंने इसको मसल के रख लिया है, तो इसको हम इसमें डाल देंगे। थोड़ी देर इसको हम लोग भूनेंगे। थोड़ी देर भूनने के बाद अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल लें, फिर थोड़ी देर इसे भून के उतार लें। तो ये बन के तैयार हो चुका है और मैंने ब्रेड तो पहले ही कट कर लिया था, तो अब इसको हम इसमें लगा लेंगे। इस तरह से हम सारा इसको इसमें लगा लेंगे। फिर उसके बाद बेसन अभी घोलना बाकी है। ये ब्रेड पकौड़े तैयार हो चुके हैं।
इधर पापड़ तला रहा है पापड़, इधर आलू चाप भी तला गए हैं, शरबत अभी इसमें पानी मिलाना बाकी है, बाकी सब रसना नींबू चीनी सब मिला दिया गया है। बनके तैयार हो चुका है। तो अब चलते हैं, तुरंत लगा लेते हैं दस्तरखान पे बाहर, क्योंकि टाइम बहुत कम है, सिर्फ 10 मिनट का टाइम है। तो चलिए फटाक से सब कुछ लगा लेते हैं। इफ्तार हो गया फाइनली, और अभी नमाज़ अदा करके मैं ऐज़ल को लेके थोड़ा सा बाहर निकली हूँ। और इतना परेशान कर रही है कि कह रही है घूमने के लिए। इस टाइम कहाँ जाओगे? अरे अरे ये क्या हो रहा है? अरे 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 अरे। तो गाइज़ अभी ईसा का अजान हो चुका है और नमाज़ का टाइम हो चुका है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना नमाज़ पढ़ लेते हैं। और आज नमाज़ पढ़ने के बाद, क्योंकि मैं जब भी नमाज़ पढ़ने जाती हूँ तो मेरी ऐज़ल दौड़ के जाती है नमाज़ के लिए और वो भी आगे आ जाके बैठ जाती है। तो मैंने सोचा कि आज मैं नमाज़ पढ़ूंगी और उसके बाद अपनी ऐज़ल को भी नमाज़ पे बैठाऊंगी, देखते हैं वो कैसे नमाज़ पढ़ती है। तो चलिए फटाफट पहले मैं नमाज़ पढ़ लेती हूँ, फिर ऐज़ल को भी नमाज़ पढ़वाती हूँ। सबसे अच्छा मेरी ऐज़ल नमाज़ पढ़ रही है। ऐज़ल सिजदा से उठ जाओ बेटा, कब तक सिजदे में रहोगी? बेटा रमज़ान में जब नमाज़ पढ़ते हैं या इस तरह भी नमाज़ पढ़ते हैं तो खाते नहीं है बीच में। हाँ ऐज़ल नमाज में पापड़ खा रही बेटी मेरी, नमाज में माशाल्लाह नमाज भी पढ़ रही।
तो गाइस फाइनली नमाज हो गया और मेरा भी हो गया और ऐज़ल का भी हो गया। तो आप लोगों ने देखा मेरी बच्ची कितनी क्यूट लग रही थी नमाज पढ़ते भी। 1.5 साल की भी नहीं हुई है मेरी ऐज़ल। 1.5 साल के बच्चे तो चलना सीखते हैं, मेरी बच्ची बहुत पहले चलने लगी थी 9-10 महीने पे ही। तो वो किस तरह से नमाज पढ़ रही थी, मुझे बहुत ही खुशी हुई अपनी बच्ची को इस तरह से नमाज पढ़ते हुए देखकर। तो अभी मेरा उसका सबका नमाज हो गया है, तो अभी चलते हैं खा पी लेते हैं। लेकिन खाने से पहले आज आप लोगों को बाय बाय बोल देते हैं क्योंकि काफ़ी रात हो गया है। तो आज का वीडियो आप लोगों को मेरा कैसा लगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा, और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं कल के वीडियो में, आज के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।